Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। अगर आपको ऐसा लगता है कि रेस्टोरेंट जैसा dal tadka और jeera rice घर पर नहीं बनते तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद जब आप इस रेसिपी को अपने घर पर ट्राई करेंगे तो आपके dal fry और jeera rice रेस्टोरेंट से भी बढ़िया बनेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो सबसे पहले हम दाल को धोकर भिगो देंगे। तो हमने एक कप तुवर दाल ली है, चार टेबलस्पून मूंग की दाल और चार टेबलस्पून मसूर दाल। तो दाल को हम तीन से चार बार पानी से अच्छी तरह धोने के बाद आधे घंटे के लिए भिगो देंगे। अब एक प्रेशर कुकर में तीन टेबलस्पून तेल गरम करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून जीरा और एक तेज़पत्ता। जीरे को तेल में सोटे करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक बड़ी साइज़ की प्याज, जिसको हमने इस तरह स्लाइसिस में कट कर लिया है। और प्याज को तेल में तब तक Fry करेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा गोल्डन ना हो जाए। तो इस तरह प्याज का कलर थोड़ा सुनहरा होने लगे तब हम इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। और अदरक लहसुन का कच्चापन दूर होने तक हम इसे भी तेल में एक मिनट तक Fry कर लेंगे। और इसमें तीन मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर ऐड करके टमाटर को सॉफ्ट होने तक Fry कर लेंगे। तो टमाटर जब इस तरह थोड़े सॉफ्ट होने लगे तब हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सूखे मसालों में हमने यहाँ पर लिया है डेढ़ टीस्पून नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक, डेढ़ टीस्पून धनिया पाउडर, डेढ़ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून हल्दी पाउडर। और एक चौथाई कप पानी ऐड करके इसे मिक्स कर लेंगे और मसालों को हम तेल में अच्छे से भून लेंगे। तो मैंने लो फ्लेम पर मसालों को पाँच से सात मिनट के लिए भून लिया है। आप देख सकते हैं कि इसमें से तेल रिलीज़ होने लगा है और मसालों की भुनाई अच्छे से हो गई है। और हमने जो तुअर दाल, मसूर दाल और मूंग की दाल भिगो कर रखी थी, उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। तो दाल को बॉईल करने के लिए हम इसमें चार कप पानी ऐड कर देंगे और साथ ही में हम इसमें हरी मिर्च ऐड कर देंगे। तो हमने दो बड़ी हरी मिर्च को इस तरह सेंटर में से कट कर लिया है। और ये जो हरी मिर्च है, ये ज़्यादा स्पाइसी नहीं है। आप यहाँ पर छोटी हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। और इसे मिला लेंगे। प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर दाल को पाँच मिनट के लिए और बॉईल करेंगे।
तो दाल को हमने बॉईल करने के लिए रख दिया है। अब दूसरी तरफ हम चावल बॉईल कर लेंगे। तो चावल बॉईल करने के लिए दो लीटर पानी में एक टेबलस्पून नमक ऐड कर देंगे। साथ ही में एक तेज़पत्ता ऐड करेंगे, एक बादियान का फूल, दस काली मिर्च और दो छोटी इलायची और एक टीस्पून तेल ऐड करके हाई फ्लेम पर इस पानी को अच्छे से बॉईल कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि पानी अच्छे से बॉईल हो चुका है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे बासमती चावल। तो हमने यहाँ पर तीन कप बासमती चावल लिए हैं। चावल को हमने दो से तीन बार पानी से अच्छी तरह धोकर आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। तो चावल ऐड करने के साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून वाइट विनेगर यानी कि सिरका। आप यहाँ पर सिरके की जगह एक टेबलस्पून नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। मिला लेंगे इसे और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर चावल को तब तक बॉईल करेंगे जब तक ये 90 परसेंट कुक ना हो जाए। तो 20 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर बॉईल करने के बाद आप देख सकते हैं कि चावल 90 परसेंट तक कुक हो चुके हैं। अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके छन्नी की मदद से इसका ज़्यादा का पानी निकाल लेंगे और चावल को हम रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लेंगे। और अब एक पैन में हम दो टेबलस्पून देसी घी और एक टेबलस्पून तेल ऐड करके अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल और घी अच्छे से गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे डेढ़ टेबलस्पून जीरा। क्योंकि ये jeera rice है तो हम यहाँ पर जीरे की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखेंगे और जीरे को थोड़ा चटकने देंगे। जीरा ऐड करने के 10 से 12 सेकंड के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे बॉईल किए हुए चावल। तो देखिए, आप यहाँ पर चावल ऐड करने से पहले चावल को रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं कि हमने चावल में सिरका ऐड किया था, तो इससे क्या हुआ कि चावल बिल्कुल वाइट है और कहीं से भी टूटे नहीं है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जीरे के साथ चावल को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप हरा धनिया। क्योंकि चावल को हमने 90 परसेंट तक कुक कर लिया है तो अब हम इसे लो फ्लेम पर सिर्फ पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे। तो इसे मिला लेंगे। तो मैंने इसमें चावल ऐड करने के बाद लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पका लिया है और यहाँ पर हमारे jeera rice बन चुके हैं। तो दूसरी तरफ हम देखेंगे कि दाल भी अच्छे से बॉईल हो चुकी है। हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक बॉईल कर लिया और अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसके प्रेशर को खुद से रिलीज़ होने देंगे।
और लीड को खोल कर इसे एक बार चेक कर लेंगे। तो अब हम गैस की फ्लेम को फिर से ऑन कर देंगे और चम्मच की मदद से दाल को अच्छे से मैश कर लेंगे। देखिए, आप यहाँ पर दाल को मैश करने के लिए दाल घोटने का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या फिर ऐसे चम्मच से कर लें। अब हम इसमें दो कप पानी ऐड कर देंगे। तो दाल को आप कितनी गाढ़ी या फिर पतली रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप पानी ऐड कर सकते हैं। तो दो कप पानी ऐड करके इसे मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए और पकाएँगे। तो हमने दाल को पाँच मिनट के लिए पका लिया है। दाल बन चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसका तड़का तैयार कर लेंगे। क्योंकि रेस्टोरेंट स्टाइल dal tadka बना रहे हैं तो हम तड़के के लिए एक टेबलस्पून तेल और एक टेबलस्पून बटर ऐड कर देंगे। देखिए, अगर आपके पास बटर अवेलेबल ना हो तो आप एक टेबलस्पून देसी घी भी ऐड कर सकते हैं। बटर मेल्ट होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन और हाफ़ टी स्पून बारीक कटा हुआ अदरक। और लहसुन का कलर सुनहरा होने तक हम इसे सोटे कर लेंगे। तो इस तरह लहसुन का कलर थोड़ा सुनहरा होने लगे तब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून जीरा। जीरे को इसमें थोड़ा सा चटकने देंगे और इसमें ऐड कर देंगे प्याज। तो तड़के के लिए हमने यहाँ पर एक छोटी साइज़ की प्याज को इस तरह स्लाइसिस में कट कर लिया है। और प्याज को हम तब तक Fry करेंगे जब तक इसका कलर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक हमने Fry कर लिया। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे चार सूखी लाल मिर्च। साथ ही में ऐड कर देंगे दो चुटकी हींग और दाल को बढ़िया सा कलर देने के लिए एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। तो ये तीनों चीज़ें हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद ही इसमें ऐड करेंगे, नहीं तो कश्मीरी लाल मिर्च जल जाएगी। और हमने जो दाल के लिए तड़का बनाया है उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें शामिल कर देंगे आधा कप हरा धनिया और हाफ़ टी स्पून गरम मसाला। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सर्व कर लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है jeera rice और dal tadka. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। रेसिपी ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर से शेयर करें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।